हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको क्लास सेवन Geography का chapter three our changing earth के क्वेश्चन answers हम आज इस वीडियो में करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, why do the plates move? Plates जो है वो क्यों मूव करती है, हमने चैप्टर में समझा था। The plates move due to the endogenic force. Endogenic force लगता है उसको जो अर्थ के अंदर से लगता है। Endogenic force is acting in the interior of the earth, इसकी वजह से जो प्लेट्स हैं, लिथोस्फेरिक जो प्लेट्स हैं वो मूव करती हैं। सेकेंड है what are the exogenic and endogenic force. Exogenic कौन सा होता है और एंडोजेनिक कौन सा होता है, हमने चैप्टर में पढ़ा था। The force that is interior of the earth, जो अर्थ के अंदर होगा वो एंडोजेनिक कहलाएगा, ठीक है, वो एंडोजेनिक फोर्स होगा। और जो, जो फोर्स है वो अर्थ सरफेस पे होता है, अर्थ के बाहर होता है, ठीक है, जो हमारा विंड से होता है, जो हमारा रिवर से होता है, हमने सारे चैप्टर में पढ़ा था। जो फोर्स जो हमारा अर्थ के बाहर लगता है वो उससे जो है वो, वो जो है हमारा एक्सोजेनिक फोर्स होता है, ठीक है। इंटीरियर ऑफ द अर्थ होता है एंडोजेनिक, और अर्थ सरफेस के ऊपर जो होता है वो एक्सोजेनिक होता है। उसके बाद आ जाता है what is erosion. Erosion क्या होता है? इरोजन जो है, erosion is the wearing away of the landscape by different agents like water, wind and ice. जो अब इरोजन वो होता है जो हवा से, पानी से और बर्फ से अपने साथ कुछ सेडिमेंट्स लेके आता है लैंडस्केप से, कुछ उसके टुकड़े लेके आता है, उसको हम इरोजन कहते हैं, जो कि, जो इरोड जिसको हम करते हैं, ठीक है, जिसको इरोड भी कहते हैं और इरोजन भी कहते हैं। चैप्टर में हमने कई जगह पे इरोड वर्ड भी पढ़ा है। How are flood plains form? किस तरीके से अब फ्लड प्लेन्स जो हैं वो बनते हैं? When river outflow their bank, जब रिवर्स जो है उसका पानी बाहर की तरफ आ जाता है, they cause floods in the neighbouring area, तो आसपास के एरिया में क्या जाती है, बाढ़ आ जाती है। The flood water take away fine soil, और जो, जो फ्लड वाटर जो होता है, बाढ़ का पानी होता है, उसके अंदर क्या होती है, वो जो टेक अवे बाहर की तरफ वो क्या करती है, फाइन स्लो जो है और जो दूसरे मटेरियल जो होते हैं उन सबको डिपॉजिट कर देती है, ठीक है, कहाँ पे, उसके किनारों के ऊपर, नदी के किनारों के पास उसको सबको डिपॉजिट कर देती है। जो पानी के अंदर जितने भी सॉइल और अदर मटेरियल्स होते हैं उसको साइड में कर देती है वो। तो डिस डिपोजिशन, ये जो डिपॉजिट करती है इसी से जो है वो फ्लड प्लेन बनता है, leads to the formation of flood plain. What are the sand dunes? अब सैंड ड्यून्स क्या होता है? When the wind blow, जब हवा चलती है, हमने चैप्टर में पढ़ा था, जब हवा चलती है तो वो अपने साथ जो है लेके आती है किसको, मिट्टी को लेके आती है, सैंड को लेके आती है, लेकिन वो ट्रांसपोर्ट कर देती है उसको दूसरी जगह पे।
It lifts and transport sand from one place to another. When it stop blowing, और जब ये चलनी बंद होती है, जब व्हेन इट स्टॉप ब्लोइंग, तो ये क्या करती है, ये sand falls and get deposit in low hill, और लो हिल में जो है इसको जाके वो छोड़ देती है, डिपॉजिट कर देती है लाइक स्ट्रक्चर्स, उसको जो है सैंड ड्यून्स कहा जाता है। ठीक है, हाउ द बीचेस फॉर्म, अब बीचेस कैसे बनते हैं? The sea wave deposit sediments along the shores. अब जैसे सी वेव्स क्या होता है, जो लहरें हैं उनके अंदर जो भी जितने भी सेडिमेंट्स होते हैं उनको क्या करती है, किनारों पे आके उसको छोड़ देती है सारे सेडिमेंट्स को, तो जिससे क्या होता है, this result is formation of beach, उससे जो है बीच बन जाता है। What is the oxbow lakes? Oxbow lakes कौन सी थी, मैंने आपको बताया था, when a river enter the plain, जब नदी प्लेन जगह पे आ जाती है और it form a large bend which is, which is cut off. अब वो किस तरीके से कट ऑफ करती है वो तो जब मैंने आपको चैप्टर समझाया था तब मैंने बताया था कि किस तरीके से वो जो है कट ऑफ करती है। तो large bend which is a cut off from the main stream is due course of time, जैसे कि नदी आ रही है, बहती हुई आ रही है, अपने साथ काफ़ी सारे सेंडिमेंट्स लेके आ रही है, वो कहीं ना कहीं पे आके वो सेंडिमेंट जो है ना रुक, काफ़ी सारे सेंडिमेंट आके रुक जाते हैं, तो नदी का वहाँ से कट ऑफ हो जाता है। अब नदी वहाँ से आगे नहीं जाती, वो अपना दूसरा रास्ता ले लेती है, दूसरी स्ट्रीम बना लेती है। ठीक है, तो और जो जहाँ पे उसने कट ऑफ किया था वहाँ पे काफ़ी सारा पानी जो इकट्ठा हो जाता है, जो कि लेक बन जाती है, उसी लेक को जो है ऑक्सबो लेक कहा जाता है। ठीक है, अब इसके बाद जो है इसमें है आगे टिक द करेक्ट और matching.
Eros, erosional features of sea wave, कौन सा इसमें से इरोजनल फीचर नहीं है? Cliff. The depositional feature of a glacier is moraine. जहाँ पे, अ, अ, डिपोजिशन होता है ग्लेशियर्स का, वो जहाँ पे जाके इकट्ठा होता है वहाँ पे ग्लेशियर मोरेन बन जाता है, which is caused by the sudden movement. अब सडन मूवमेंट इसमें क्या है? वॉल्केनो। ठीक है, mushroom rocks are found in desert and oxbow lakes are found in, कहाँ पे जो है ऑक्सबो लेक जो पाई जाती है वो, अ, रिवर वैली में। ठीक है, उसके बाद आ जाता है मैचिंग। मैचिंग में फर्स्ट है ग्लेशियर, रिवर ऑफ आइस, ठीक है, यानी कि बर्फ़ की नदी। उसके बाद मेंडर्स, मेंडर्स क्या होते हैं? मेंडर्स जो होते हैं वो हैं इसमें, वो रिवर्स में होते हैं, इसका आएगा डी। ठीक है, ये हमारा सेकंड हो जाएगा। उसके बाद बीच, अब बीच जो क्या है वो सी शोर है, ठीक है, इसका हो जाएगा ये थर्ड। और उसके बाद है सैंड ड्यून्स, सैंड ड्यून्स जो है वो हमारे डेजर्ट में होते हैं, तो ये हमारा हो गया सैंड ड्यून्स। उसके बाद वाटरफॉल, वाटरफॉल कहाँ होता है हमारा? वाटरफॉल जो है वो हमारा इसमें आएगा हार्ड बेड रॉक आएगा इसका वाटरफॉल का फिफ्थ। और अर्थक्वेक आएगा हमारा वाइब्रेशन ऑफ द अर्थ, ये हमारा सिक्स्थ हो गया। ठीक है, अब हम करते हैं गिव रीज़न।
अब है इसमें give reason. Give reason question number 4, some rocks have a shape of mushroom. कुछ रॉक्स की जो शेप है मशरूम की जैसी होती है, क्या इसका वजह, क्या रीजन है? Because wind erode the lower section of the rock, क्योंकि जो विंड है वो इरोड करती है नीचे का हिस्सा चट्टान का, lower section of the rock more than the upper part. Upper part को तो कम करते लेकिन लोअर पार्ट को ज़्यादा करते, जिसकी वजह से वो जो सच रॉक्स है नैरो बेस, उसके जो नीचे का जो नैरो बेस हो जाता है ऊपर का हिस्सा वाइडर बन जाता है, तो मशरूम के जैसा ही दिखता है। Flood plains are very fertilize. जो फ्लड प्लेन्स होते हैं वो इतने फर्टिलाइज क्यों होते हैं? Flood plains are formed when the river overflow its bank. अब जो फ्लड प्लेन है वो इसलिए इतने फर्टिलाइज होते हैं कि जो नदी है वो जब ओवरफ्लो हो जाती है और वो किनारों के ऊपर आ जाती है तो जितने भी नदी के अंदर डिपॉजिट लेयर्स और सॉइल, फाइन सॉइल होती हैं या अदर मटेरियल्स होते हैं, वो जिसको सेंडिमेंट्स कहते हैं, वो सब साइड में आ जाते हैं और वो साइड में आने की वजह से जो वो जो लैंड है, वो जो जगह है वो फर्टिलाइज हो जाती है, काफ़ी उपजाऊ हो जाती है। अब जो सी केव्स हैं आर टर्न इनटू स्टैक, जो सी केव्स हैं वो स्टैक में कैसे बदल जाते हैं? After the formation of sea caves when cavities become a bigger, जो, जो सी केव्स होता है कि, अ, after the formation of sea cave, जब सी केव बन जाता है ना तो उसके बाद जो बीच का जो उसका होल होता है, जो उसकी कैविटी होती है वो बढ़ती ही जाती है, बिगर हो जाती है। Only on the roof of the cave remain. अब क्या होता है उसमें सिर्फ रूफ बच जाती है, सिर्फ छत बच जाती है। इतनी बार जो उसके अंदर जाके, अ, समुद्र के लहरें लगती हैं कि वो जो कैविटी है बहुत बड़ी हो जाती है, सिर्फ छत बच जाती है उसके ऊपर, और जिसको सी आर्च कहा जाता है। लेकिन बाद में क्या होता है फर्दर बाद में इरोजन ब्रेक, इरोजन ब्रेक की वजह से जो है वो रूफ भी जो है वो ख़त्म हो जाती है, ब्रेक टूट जाती है। अब जो सिर्फ है वॉल्स बच जाती हैं और वो जो वॉल्स होती है ना उनको जो है लाइक जो है these walls like feathers are called stack, और इन्हीं वॉल्स को जो है वो स्टैक कहा जाता है। अब फोर्थ इसमें आ जाता है building collapse due to earthquake. अब जो बिल्डिंग कोलैप्स होता है, अ, भूकंप की वजह से, in the earthquake the vibration travel outward from the epicentre. अब जो एपीसेंटर से जो वाइब्रेशन बाहर की तरफ आउटवर्ड की तरफ जाता है, जो उसकी वेव्स बाहर की तरफ जाती हैं, द सरफेस स्टार्ट वाइब्रेटिंग, तो वहाँ से जो है वाइब्रेटिंग शुरू हो जाती है and which lead to shaking the structure, uh, built on the earth. और जो अर्थ के ऊपर चीज़ें बनी होती है ना, जो स्ट्रक्चर बना होता है वो शेकिंग हिलने लग जाता है, uh, ऑन द सरफेस, उसके अर्थ के ऊपर जो जितनी भी चीज़ें बनी होती है। एंड दस बिल्डिंग कोलैप्स, उससे क्या होते हैं बिल्डिंग्स जो है वो कोलैप्स हो जाती हैं, गिर जाती हैं, टूट जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो है, अम, ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.